नमस्कार, स्वागत है आपका Zee Business में। मैं हूं दीपांशु भंडारी। शिक्षक दिवस का दिवस का मौका है और वैसे तो रोज़ आप Zee Business से जुड़ते हैं, निवेश के बारे में, ट्रेड के बारे में कई आपको सीखें मिलती हैं, बट क्योंकि बाजार में इतना बड़ा एक्शन बना हुआ है तो हमने सोचा क्यों ना आपको जो सबसे बढ़िया सीख इस बाज़ार में दी जा सकती है, स्टॉक को कैसे चुनना है, इसके बारे में बताया जाए। और इस स्टॉक में निवेश की पाठशाला के लिए हमारे साथ हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर AnilSinghvi। सर बहुत बहुत शुक्रिया। जो गुरु मंत्र आप हमें बताने वाले हैं कि कैसे अच्छा स्टॉक चुनना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है बाज़ार में। हम देखते भी हैं कई सारे लोग हैं, नए इन्वेस्टर्स आए हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस इन्वेस्टर्स भी हैं, बट हर बार शेयर चुनने पर ही काफ़ी सवाल सबके बनते हैं। तो हमने सोचा एक बार इसको समझें, बट आपकी तरफ से ये क्या व्यू बना कि क्यों ऐसा एक गुरु मंत्र बताया जाए जिससे शेयर में अच्छा निवेश हो सके?
दीप, शेयर चुनने के बारे में मैं जहाँ भी जाता हूँ, लोगों से मिलता हूँ या शो करता हूँ, तो देखिए हर आदमी की इच्छा होती है कि वो खुद ये काम कर पाए, बजाय इसके कि हमेशा किसी और पर डिपेंडेंट रहें।
हाँ। हम्म।
उसमें होता है कि सपोज आपने मुझसे पूछा सर कौन सा शेयर खरीदूँ, मैंने बता दिया, अब क्यों खरीदा वो आपको पता नहीं, उसके पीछे की स्टोरी वो आपने जानी नहीं, तो अब आप हमेशा मुझ पर डिपेंडेंट रहेंगे।
जी। हम्म।
अब सर ही बताएंगे भाई कि कब निकलना है, है ना।
हाँ, सही बात है।
तो वो वो जब अगर आप खुद अपना शेयर चुनना शुरू कर लें, आप समझ लें, जान लें, तो फिर आपके लिए आसानी हो जाती है। आपका कॉन्फिडेंस लेवल अलग होता है कि आपने जो खरीदा उसके पीछे कारण क्या है।
करेक्ट।
आप ट्रैक अच्छी तरीके से कर सकते हैं और फिर जब भी आपको एग्जिट भी करना है तो आपको किसी को पूछने की जरूरत नहीं, राय लें सबकी, आप खुद अपना डिसीजन ले सकते हैं।
हम्म। हाँ।
और इसीलिए हमने सोचा। और दूसरा ये कि TeachersDay के मौके पर जनरली जब हम ये शो करने का सोचते हैं तो हमें लगता है कि हमें कुछ गुरु मंत्र बना बताने हैं या सिखाना है, लेकिन ऐसा है नहीं एक्चुअली।
जी। अच्छा।
ऐसा नहीं कि मैं कोई कोई चीज़ें सिखाने जा रहा हूँ, मैं फ्रेंकली जो मेरे अनुभव है वो बताने जा रहा हूँ कि जो कुछ मैंने सीखा है वो मैं बता रहा हूँ, ये नहीं कि मैं सिखा रहा हूँ।
जी। हम्म। राइट, वो कैसे करना।
क्यों क्या होता है, हम मार्केट में ज़िंदगी में हर दिन हर वक्त हर पल कुछ ना कुछ किया और किसी न किसी से कुछ ना कुछ सीखते हैं। और बाज़ार तो हर रोज़ हमें नए नई चीज़ें सिखाता है।
यस सर।
अब तक का अनुभव भी यही है, जब जब ऐसा लगा कि अपने को सब आ गया है, उसी वक्त <laughs> बाज़ार ने दो चार ऐसे बढ़िया थप्पड़ मारे कि बेटा तुम्हें कुछ नहीं आता।
रियलिटी चेक आ जाता है उससे।
हाँ हाँ एकदम बिल्कुल, ये मेरे ही नहीं हर किसी के साथ ये होता ही है।
जी।
तो इसलिए जो आज हम जो चीज़ें हैं वो कुछ लर्निंग्स हैं वो आपके सामने रखना चाहते हैं।
हम्म।
अब दीप दो तरह के स्टूडेंट होते हैं।
जी।
एक तो ये लर्निंग्स जो मैं मेरी अपनी है, जो मैंने ओवर पीरियड ऑफ टाइम, मतलब मैं 93 से मार्केट ट्रैक कर रहा हूँ, करीबन करीबन आप देख लीजिए 30 साल से ज़्यादा हो गया, ठीक है।
जी। जी सर, एब्सोल्युटली।
सो एक तो मेरी अपनी लर्निंग्स है, तो जो स्टूडेंट अपनी गलतियों से सीख ले वो अच्छा स्टूडेंट माना जाना चाहिए, ठीक है ना, कि आपने कुछ किया, गलत किया, सीख गए।
यस सर। हम्म। <laughs> हम्म। हम्म।
लेकिन बहुत अच्छा स्टूडेंट कौन सा होता है?
हम्म।
जो दूसरों की गलतियों से सीखे।
हाँ, करेक्ट सर, करेक्ट।
है ना। सो मैंने इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी हैं जो मैंने दूसरों से सीखी है, बाजार के दूसरे गुरुओं से, लोगों के एक्सपीरियंस से।
अच्छा।
तो आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ दोनों चीज़ें हैं, मेरी अपनी लर्निंग्स भी हैं और जो मैंने दूसरों से सीखी है।
जी।
आ, अगर समझो कोई बात मैं आपको ऐसी कह दूं कि दीप देखिए मेरा इस बात को लेकर ऐसा अनुभव था और ये मैंने गलती की थी, तो आप अपने आप सीख जाएंगे, है ना।
राइट।
तो वो दूसरों की गलती से सीखने वाला काम है और खुद आप करके जो सीखेंगे वो तो सीखेंगे। तो आज इन दोनों का कॉम्बिनेशन हम लेकर आए हैं इस शो में।
चलिए बेहतरीन, तो बहुत बढ़िया मिश्रण है सर आपके एक्सपीरियंस और आपकी लर्निंग का, और जो बाजार से हम रोज़ सीखते हैं। तो जब भी शेयर चुनने जाते हैं तो सबसे पहले चीज़ जो आती है, आपने भी कई बार कहा है, मैनेजमेंट क्वालिटी आपको देखनी चाहिए। ये कैसे देखी जाती है मैनेजमेंट क्वालिटी?
दीप, एक सिंपल सी चीज़ है, share market में अगर आपने पहला फॉर्मूला ये लगाया कि मैं अच्छे मैनेजमेंट वाली कंपनियों में ही पैसा डालूंगा, तो आपकी मैक्सिमम समस्या दूर हो जाती है।
हम्म। अच्छा।
हाँ, क्योंकि अच्छे और बहुत अच्छे मैनेजमेंट वाली कंपनियां आपको आसानी से और बहुत ज़्यादा मिलती नहीं।
हम्म।
तो आप ख़राब मैनेजमेंट वाली कंपनियों को अगर आप साइड में करते चले जाएंगे तो आपके लिए सेलेक्ट करना बड़ा आसान हो जाएगा कि किस में पैसा लगाना है।
हम्म। राइट।
और अच्छे मैनेजमेंट वाली कंपनियों में मैं दो चीज़ें देखता हूँ, एक मैनेजमेंट मजबूत होना चाहिए और दूसरा प्रमोटर्स भरोसेमंद होना चाहिए।
जी। हम्म।
अब आप सोचेंगे ये तो दोनों मिलते जुलते शब्द है, इसमें कुछ फ़र्क है क्या?
बिल्कुल।
लेकिन अंदर डीप में जाकर देखेंगे तो बहुत बड़ा फ़र्क है। मैनेजमेंट कौन है? जो डे टू डे में चैनल चला रहा है, बिजनेस कर रहा है, जो कारोबार कर रहा है, यानी कि आपका एमडी हो गया, सीईओ हो गया, सीएफओ हो गया, सीईओ हो गया, ये सारे लोग डेली बेसिस पे काम करने वाले, ये मजबूत होने चाहिए।
जी। हम्म। राइट। बाकी जो मेन लोग हैं डेली बेसिस पे, ठीक है,
मजबूत कैसे होंगे? एक्सपीरियंस से, क्वालिफिकेशन से, उस फील्ड की समझ से, है ना।
राइट, करेक्ट सर, हम्म,
तो ये जो लोग हैं प्रोफेशनल हों, अनुभवी हों, उनको वो बिजनेस आता हो, और अगर उसके साथ एक पुराना ट्रैक रिकॉर्ड मिल जाए कि भाई साहब ये इस कंपनी में गए थे, इस बीमार कंपनी को इन्होंने चला दिया, ये इस ऑर्गेनाइजेशन में बड़ी तकलीफ थी, ये भाई साहब गए और उन्होंने कमाल कर दिया, तो ये उनका प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है।
राइट, हम्म, हाँ, हाँ, राइट, गॉट इट.
सो ऐसे professional management, well qualified, experience, proven track record वाले वो मिल गए तो आपका मैक्सिमम, क्योंकि हर रोज तो वही चला रहे हैं।
Correct sir.
दूसरा होता है पैसा लगाने वाले प्रमोटर्स।
हम्म,
कई कई जगह आपको ये हो सकता है दोनों सेम भी मिले, कई जगह अलग भी होता है।
जी,
जितने बड़े ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे आपको दोनों अलग मिलेंगे।
राइट,
लेकिन दूसरा है प्रमोटर्स, भरोसेमंद प्रमोटर, यानी कि अच्छे प्रमोटर्स। भरोसेमंद प्रमोटर की क्वालिफिकेशन अलग अलग हो सकती है, कैसे हो सकती है, क्योंकि प्रमोटर्स में आपको बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है। और मैं बार बार ये कहता हूँ कि अगर प्रमोटर वाकई में अच्छे हैं तो ही आप अच्छा पैसा बना सकते हैं। अगर प्रमोटर खराब है और बिजनेस अच्छा है तो भी आपका पैसा नहीं बनेगा।
नहीं बनेगा।
अगर प्रमोटर अच्छे हैं, बिजनेस खराब है तो भी आपका पैसा नहीं बनेगा। लेकिन प्रमोटर और बिजनेस दोनों अच्छे हैं तभी आपकी बड़ी वेल्थ बनेगी। इसलिए अच्छे प्रमोटर देखा, अच्छा प्रमोटर देखने का कोई ऐसा फॉर्मूला नहीं है, ये लगा दिया ये अच्छा और ये खराब, ऐसा है ना, ना ना, ऐसा कुछ है ही नहीं।
हाँ, ऐसा कुछ नहीं।
सो आप कैसे कुछ कुछ चीज़ों से आप पहचानने की कोशिश करते हैं कि प्रमोटर अच्छा कैसे माना जाएगा। फॉर एग्जांपल कोई प्रमोटर ऐसा है जो बार बार अपनी शेयर कम या ज़्यादा करता हो, कभी शेयर खरीद रहा है कभी बेच रहा है अपने शेयर, तो उसका ध्यान शेयर में ज़्यादा है, काम में कम।
एग्जैक्टली काम में कम है।
सो बार बार कुछ कुछ प्रमोटर्स ऐसे होंगे जो बार बार रिस्ट्रक्चरिंग, अमालगमेशन, मर्जर, डी मर्जर, मतलब तेजी का टाइम आया है ना तो डी मर्ज कर दो सब में, वैल्यू अनलॉकिंग वैल्यू अनलॉकिंग।
हम्म डीमर्ज कर दो। करेक्ट
मंदी का टाइम आया तो कंसोलिडेशन कर दो सबको एक साथ ताकि खर्चे बचे। ये, ये आपको over a period of time उनके कामकाज करने के तरीके से समझ में आता है कि कौन सा प्रमोटर मजबूत है कौन सा नहीं है। तीसरा होता है कॉर्पोरेट गवर्नेंस, बड़ा मुद्दा है, लंबी बातें हो सकती है, लेकिन जनरली आप कौन सी कंपनी की कॉर्पोरेट गवर्नेंस अच्छी मानेंगे। फॉर एग्जांपल प्रमोटर्स की शेयर होल्डर्स को रिवॉर्ड करने की नीयत हो, डिविडेंड रेगुलरली दे, समय समय पर अगर कंपनी कमा रही है बोनस दे, शेयर होल्डर्स का ध्यान रखें।
राइट
आ, समझो कोई बड़ा बिजनेस बेचा है किसी प्रमोटर ने और बड़ा कैश आ रहा है, दबा के बैठ गए, बताते भी नहीं करेंगे क्या, और बता, ये भी नहीं करते क्या दें, पड़ा है कैश लेकिन देना नहीं है, बताना भी नहीं, और बोले हम अभी विचार करें।
करेक्ट हाँ देना नहीं है।
अरे भाई साहब, अगर जैसा आपने एमबीए किया है तो एमबीए की डिग्री आने के पहले आपने प्लानिंग कर दी इसके बाद क्या करूँगा, है ना।
हम्म करेक्ट
शादी होती है, लोगों के बच्चे पैदा होने वाले होते हैं, उससे पहले लड़का होगा तो ये नाम रखेंगे, लड़की होगी तो ये नाम रखेंगे, पहले से प्लानिंग हो जाती है।
हम्म करेक्ट
तो भाई साहब अगर आप बड़ा बिजनेस बेच रहे हो, करोड़ों रुपए आपके पास आ रहे हैं, तो आपकी प्लानिंग नहीं होगी?
हाँ, होनी चाहिए।
नहीं हो तो फिर ऐसा प्रमोटर भी मतलब फिर क्या प्लानिंग है, फिर आप क्या प्रमोटर हैं। सो कई बार होता है ऐसा प्रमोटर के पास पैसा आ रहा है लेकिन वो बताते नहीं है, न देना चाहते, तो उनकी नीयत समझनी है। सो पॉइंट सिंपल ये है, मजबूत मैनेजमेंट और भरोसेमंद प्रमोटर दोनों का कॉम्बिनेशन जहाँ पे मिल जाए वहाँ शेयर खरीदिए।
वहाँ पर
और ऐसी सिचुएशन में अगर आपने कोई महंगा शेयर भी ले लिया, मतलब कोई वैल्यूएशन ज़्यादा दे के भी ले लिया, तो भी चिंता की बात नहीं, लॉन्ग टर्म में पैसा बन जाएगा। लेकिन जहाँ प्रमोटर अच्छे नहीं है, मैनेजमेंट ठीक नहीं है और वहाँ आपने बहुत सस्ता शेयर भी खरीदा तो भी वो कचरा ही रहेगा, कचरा कचरा ही रहेगा, क्वालिटी कभी नहीं हो सकती और वहाँ पे आपके पैसे लगेंगे।
कचरा ही रहेगा।
सो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ किसी भी, और ये चीज़ है ना एक दिन में नहीं आती, ये बरसों का अनुभव है कि आप किस प्रमोटर को मजबूत माने, भरोसेमंद माने।
हम्म गॉट इट सर अच्छा वैल्यूएशन पर तो आपसे पूछूंगा बट मैनेजमेंट अच्छी है ये हम समझ रहे हैं। ट्रैक रिकॉर्ड उनका या परफॉर्मेंस कैसे समझते हैं उनके वो कैसे ट्रैक करें उनकी?
देखो प्रमोटर का ट्रैक रिकॉर्ड एक दिन में पता नहीं चलेगा। ट्रैक रिकॉर्ड का मतलब ये कि लंबा आप देखते रहो, तो समय समय पर देखो कि दो चीज़ें हैं। एक, प्रमोटर अच्छे समय में कैसे बिहेव करता है जब बिजनेस सब बढ़िया चल रहा है, और खराब समय में कैसे बिहेव करता है।
Got it राइट हाँ समझ गया।
देखो क्या वो कहते हैं ना कि जब आ, सामने आपकी जो दिख रही है आमने सामने, ये आपकी पर्सनैलिटी है, और जो अकेले में आप हैं वो आपका कैरेक्टर है।
हम्म राइट एग्जैक्टली
तो प्रमोटर का भी ऐसा ही है, जब अच्छे समय में जो आपकी दिख रही है वो पर्सनैलिटी है, लेकिन खराब समय में उसकी क्या नीयत है अपने लेनदारों के प्रति, अपने कस्टमर्स के प्रति, अपने शेयर होल्डर्स के प्रति, उससे आपको पता चलता है कि ये प्रमोटर कितना भरोसेमंद है, कि, कि कितन, उसको उसकी परफॉर्मेंस को कैसे देगा।
हम्म
सिंपल है, आप लगातार देखिए कि प्रॉफिटेबिलिटी किस तरह की आ रही है, पहली चीज़।
जी।
दूसरा, जो प्रमोटर कहते हैं वो करते हैं या नहीं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे एक ज़माने में ये चलाया था कि इन्फोसिस, ऐसा, ऐसे प्रमोटर हैं, ऐसे मैनेजमेंट है, जो बोलेंगे उससे ज़्यादा करके देंगे, एक वो ओपिनियन बन गई लोगों की, है ना।
हम्म एग्जैक्टली बैठा हुआ था। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
तो वैसे आप ये देखते हैं कि डिविडेंड रेगुलरली दे रहे हैं क्या, समय समय पर अगर अच्छा पैसा बना रहे हैं तो क्या डिविडेंड बढ़ा कर दे रहे हैं, बोनस दे रहे हैं, ठीक है।
हम्म
सिंपल सी चीज़ है, कंपनी की जन्म कुंडली बनाओ, प्रमोटर्स की जन्म कुंडली बनाओ, आप देखो कि इनका ट्रैक रिकॉर्ड आसान है, बहुत मुश्किल काम नहीं है, थोड़ा समय देना पड़ता है, जानना समझना पड़ता है, पब्लिक प्लेटफॉर्म पर कैसे बात कर रहे हैं, विजन क्या है, शॉर्टकट तो नहीं ला रहे हैं बिजनेस में, कारोबार में।
हम्म समझ गया। हम्म
ये कर, मैं कई बार बोलता हूँ वो प्रमोटर है ना भगवान की तरह है।
हाँ।
आपने कंपनी का शेयर खरीदा, प्रमोटर को भगवान समझो, रोज प्रार्थना करो, पूजा आरती करो, क्योंकि वही प्रसाद देंगे ना, या तो प्रसाद में आपको डिविडेंड देंगे, है ना, या कभी छप्पन भोग लगेगा, यानी कि शेयर के दाम बढ़ जाएंगे, कभी बोनस मिल जाएगा, कभी जोर से चलेगा।
खुश रखो। जी। हम्म एग्जैक्टली
सो I think वो वो बहुत ज़रूरी है कि आप प्रमोटर्स का ट्रैक रिकॉर्ड देखिए।
गॉट इट सर. अच्छा, वैल्यूएशंस की आपने बात करी, वैल्यूएशंस कैसे पहचानेंगे शेयर्स में?
देखो वैल्यूएशन में कोई ऐसा फॉर्मूला है नहीं, क्योंकि देखिए हर वक्त मार्केट में सौदा कब होता है, एक आदमी खरीद रहा है, एक आदमी बेच रहा है।
जी। यस,
जो खरीद रहा है इसलिए कि कल बढ़ेगा, जो बेच रहा है इसलिए कल घटेगा, और दोनों अपने आप को स्मार्ट और समझदार समझते हैं एक दूसरे से ज़्यादा, इसलिए सौदा हो रहा है।
करेक्ट, एग्जैक्टली, ट्रू, बिल्कुल। बिल्कुल।
सो, इसलिए क्या भाव सही है, क्या वैल्यूएशन सही है, इसके लिए वो अंग्रेजी की कहावत है ना, beauty lies in the eyes of beholder.
हम्म
जो देख रहा है उसको ज़्यादा, कौन ज़्यादा खूबसूरत लगता है, कौन कम लगता है। सो, अपना अपना व्यू, अपना अपना विजन है। कोई आदमी एक दिन के हिसाब से खरीद रहा है, कोई एक साल के हिसाब से खरीद रहा है।
हम्म
लेकिन आमतौर पर आपको वैल्यूएशन इस तरह से देखने चाहिए कि जो कंपनी जिन जिस भाव पर ट्रेड कर रही है, जिस वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रही है, ओवरऑल मार्केट का क्या वैल्यूएशन है, उस पर्टिकुलर सेक्टर का क्या वैल्यूएशन है, और उसके बाद उस कंपनी का क्या वैल्यूएशन है।
हम्म जी। अच्छा,
अगर आपको लगता है मार्केट और सेक्टर से ज़्यादा महंगी वो कंपनी है, तो ऐसा क्या है उस कंपनी में जिसकी वजह से वो महंगी है?
करेक्ट,
क्या वाकई में ट्वेंटी फोर कैरेट गोल्ड वाले प्रमोटर हैं, या ऐसा बिजनेस है कि बॉस इसको तो कोई टच ही नहीं कर सकता?
हम्म करेक्ट, हम्म
फॉर एग्जाम्पल टाइटन हो गया आपका, कि टाइटन तो लीडर है, रहेगा, ये महंगा है, महंगा था, महंगा ही रहेगा, है ना।
राइट, करेक्ट,
सो, क्या वैसी है लीडरशिप कि प्रमोटर स्ट्रॉन्ग, बिजनेस जबरदस्त, ब्रांड नंबर वन, फिर तो महंगा ही रहेगा, हमेशा ही महंगा रहेगा। तो आपको महंगा ही खरीदना है, महंगा ही बेचना है, है ना।
महंगा ही बेचना है, करेक्ट,
सो, आपको वैल्यूएशन जो देखना है, वैल्यूएशन उस हिसाब से देखना है कि भाई वाकई में कंपनी को अगर महंगा वैल्यूएशन मिल रहा है तो किस वजह से मिल रहा है, और सस्ता मिल रहा है तो भी सोचना है क्यों सस्ता है।
तो भी किस लिए? हम्म यहाँ
मार्केट बेवकूफ़ नहीं है, सारे लोग समझदार हैं यहाँ पे, कई कई डेढ़ होशियार भी है।
है। <laughs>
तो अगर कोई स्टॉक बहुत सस्ता ट्रेड कर रहा है तो उसके पीछे कुछ कारण होगा, और वो कारण अगर आपको पता चल जाए कि भाई अच्छा ये कोई एक स्टॉक स्टील का दस के मल्टीपल पर है और कोई एक चार पे है, ये चार पे क्यों है?
हम्म कारण क्या है?
आपने वो कारण पता कर लिया और उसके बाद आपको लगता है ना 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 भाई अब मैं कंफर्टेबल हूँ, मुझे पता है ये सस्ता क्यों है, मैं लूँगा।
मैं लूँगा।
कई बार लोग बोलते हैं कि ये सस्ता इसलिए कि इसके प्रमोटर पे कॉन्फिडेंस कम है तो हम लेंगे।
जी।
वो आपका एक सोचा समझा हुआ कॉल है।
हम्म सम करते हैं।
बहुत सारे लोग ऐसे भी करते हैं, भाई अगर ये टाटा जैसा मैनेजमेंट होता तो ये वैल्यूएशन पे थोड़ी मिलता है ना।
हम्म सही बात है।
कोई टाइटन जैसी कंपनी के सामने कोई दूसरी ज्वेलरी कंपनी को गिने तो भाई यार अगर यही होता टाइटन तो ये भी टाइटन जैसा ही होता ना, तो वो आपकी कॉल है। लेकिन आपको पता है फिर कि आप सस्ता वाला शेयर खरीद रहे हो तो क्यों खरीद रहे हो। सो आई थिंक वैल्यूएशन आपको उस हिसाब से देखना है, मार्केट, सेक्टर और कंपनी।
वैल्यूएशंस के अलावा भी कुछ फैक्टर्स होते हैं, कैसे पता चलेगा कि कंपनी अच्छी है?
<laughs> खरीदने के बाद भाव बढ़ जाए तो समझ लेना अच्छी है, घट जाए तो समझ लेना खराब है। आमतौर पर लोग इसी तरीके से पता करते हैं, ऐसा है नहीं। ये ये दीप होता है कि जनरली ज़्यादातर लोगों के साथ होता है ये चार पाँच महीने छोड़ दें, जब आप लोगे तो घट जाएगा, बेचोगे तो बढ़ जाएगा।
हम्म जी। हाँ, उल्टा ही होता है, बिल्कुल बिल्कुल।
पहली चीज़ तो ये कि आप ये देखिए कंपनी अच्छी है नहीं, उसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न जरूर देखें, प्रमोटर के पास कितनी हिस्सेदारी है, ठीक है।
हम्म
उसके बाद ये देखिए कि बड़े इन्वेस्टर्स ने कितना पैसा लगाया है। बड़े इन्वेस्टर्स में कुछ एफ आईज हो सकते हैं, लोकल फंड्स हो सकते हैं।
जी।
आजकल वो एफ आईज को कम देखो, लोकल फंड को ज़्यादा देखो, पैसे उन्हीं के पास है।
लोकल फंड ज़्यादा दिखते हैं, बिल्कुल एब्सोल्युटली।
आ, बड़े इन्वेस्टर्स हैं जिनका बड़ा नाम है, वो कितना लगाकर बैठे हैं।
हम्म
जितने बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं उतना कॉन्फिडेंस बढ़ता है, जितनी उनकी इक्विटी ज़्यादा है उतना कॉन्फिडेंस बढ़ता है, है ना। तो ये, ये वाला है कि सिंपल सी चीज़ है, आप ये कुछ फैक्टर्स हैं जिनके दम पर आप देख लो कि वाकई में ये कंपनी सही है या नहीं।
हम्म
बाकी तो बिजनेस और वो सब चीज़ तो आप देखते ही हैं, बट कुछ और फैक्टर्स हैं जिनसे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं।
तो है हाँ।
क्योंकि देखिए सारे के सारे तो एक साथ बेवकूफ़ नहीं बनेंगे, और अगर सारे बन भी गए तो एक कंपनी में बनेंगे ना, सारी कंपनियों में तो नहीं बनते, करेक्ट।
जी। हम्म सारी कंपनियों में नहीं बनेंगे, करेक्ट सर।
सो इसलिए मतलब कोई एक कंपनी थोड़े समय के लिए सब लोगों को बेवकूफ़ बना सकती है और कुछ लोगों को बहुत समय के लिए बना सकती है, लेकिन सारे लोगों को हर समय बेवकूफ़ नहीं बना सकती ना।
हम्म एग्जैक्टली ट्रू,
तो अगर कोई बड़े इन्वेस्टर्स हैं, एफ आईज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, उन्होंने बड़ा पैसा लगाया तो उससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ना चाहिए।
समझ गया सर। अच्छा, कर्ज की बात होती है, ये कितना इंपॉर्टेंट होता है, इसको आप कैसे ट्रैक करते हैं?
देखिए जितना कर्ज कम हो उतना बढ़िया, आमतौर पर यह माना जाता है।
राइट
लेकिन कुछ कुछ इंडस्ट्री ऐसी है जहाँ पर कर्ज ज़्यादा लेना ही पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल आप इंफ्रास्ट्रक्चर के बिजनेस में, तो वहाँ डेट इक्विटी रेशियो हमेशा ज़्यादा रहेगा।
जी,
तो आप ये देखिए कि फॉर एग्जांपल किसी आईटी कंपनी में कर्ज दिख जाए, तुरंत चौकड़ी मारो, भाई तेरे को क्या जरूरत है उधार लेने की, कैश फ्लो है, टेबल कुर्सी और कंप्यूटर और सैलरी देनी है, किस बात की कर्ज, जरूरत ही नहीं है।
तुरंत, correct sir, exactly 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 बस एग्जैक्टली
अगर कोई आईटी कंपनी कर्ज ले रही है वहीं पे छोड़, लेना ही नहीं है इसको।
लेना ही नहीं है,
और अगर कोई इंफ्रा कंपनी में कर्ज ज़्यादा दिखे तो नेचुरली यार दस साल पंद्रह साल के प्रोजेक्ट होते हैं, बनाने में टाइम लगता है, वहाँ debt equity ratio high high हो गई होगा।
इसमें आपको देखना है कि कैश फ्लो कैसे है।
हाँ।
अगर रेगुलरली कैश फ्लो पॉजिटिव है, कर्ज है और आपकी कर्ज का इंटरेस्ट और प्रिंसिपल चुकाने की ताकत है तो कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। राइट।
इतना पैसा आपका कंपनी का ऑपरेशन से, कमाई से आ रहा है कि आप चुका पा रहे हैं, वो सबसे ज़्यादा।
जी।
तो मैं जहाँ हाई डेट वाली कंपनियाँ होती है, पहली चीज़ तो ये कि इन जनरल आप उनसे दूर रहो।
हम्म।
और अगर कोई पर्टिकुलर स्पेसिफिक इंडस्ट्री की डिमांड है कि यहाँ कर्ज ज़्यादा लेना ही पड़ेगा उस कंपनी को, तो फिर उसके कैश फ्लो देख लो।
अच्छा।
बस इन दो फॉर्मूला को लगा दो।
ठीक है सर। इसमें एक चीज़ और होती है सर कि प्रमोटर कभी-कभी अपने शेयर्स गिरवी रखकर कर्ज ले लेते हैं। इस पर कई बार काफ़ी सवाल उठते हुए हमने देखे हैं और कई बार यहाँ पर पिटाई भी होती है स्टॉक्स की। क्या ये अच्छी चीज़ है, ख़राब चीज़ है, इसको कैसे एनालाइज करें?
इन जनरल ख़राब है, इन जनरल ख़राब माना जाता है।
अच्छा।
जैसे इन जनरल कर्ज ज़्यादा होना ख़राब माना जाता है, क्योंकि लेकिन ऐसा नहीं कि आप मतलब सबको एक ही तरह से गिन लें।
जी। राइट।
कर्ज किस लिए लिया है, गिरवी रखिए, वो इंपॉर्टेंट।
जी, वो इम्पोर्टेंट।
अगर कई बार क्या होता है कि प्रमोटर्स को कोई प्रोजेक्ट में इक्विटी लानी है, अब पैसे तो लिमिटेड ही है ना भाई, उनके पास कोई ऐसा तो है नहीं बरस रहे, तो वो कर्ज अपने शेयरों के सामने कर्ज लेंगे और उस बिजनेस में लगाएंगे।
हम्म। जी। राइट।
जब तक बिजनेस में वो पैसा लगा रहे हैं अच्छी बात है, लेकिन अनरिलेटेड बिजनेस में लगा रहे हैं तो ख़राब बात है, या जो आप नहीं जानते हैं या अननेसेसरी एक्सपांशन कर रहे हैं तो फिर मार्केट थोड़ा उसको ख़राब समझता है।
हम्म, तो ख़राब बात है।
कई बार ये होता है कि अगर अपने ही बिजनेस में पैसा डालने के लिए आप कर्ज ले लेके बार बार कर रहे हैं तो ये टाइम बॉम्ब है।
हम्म।
भगवान न करे किसी वजह से बाजार जोर से घट गया और मार्जिन कॉल आने लगे तो आपका शेयर ही बिक जाएगा पूरा।
हाँ। ट्रू, करेक्ट।
करेक्ट। तो ये चीज़ें कई बार होती है। सो जहाँ स्टेक गिरवी ज़्यादा रखी हुई है वहाँ थोड़ी आपको सावधानी रखनी ज़रूरी
समझ गया सर। अब कभी-कभी हम सेक्टर रोटेशन की बात करते हैं, कुछ गर्म सेक्टर्स होते हैं, कुछ लंबे ठंडे सेक्टर्स होते हैं, सिक्लिकल सेक्टर्स होते हैं। ये कितना इंपॉर्टेंट है, ये कौन से सेक्टर की कंपनी है?
है। देखिए सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई डाउट नहीं। अगर कोई सेक्टर ही ख़राब कर रहा है तो आप उसमें पैसा कैसे बनाओगे?
हाँ, वो भी बात सही है।
तो पहली चीज़ है कि सेक्टर भी खराब सेक्टर में कुछ कंपनियां अच्छा कर सकती है और अच्छे सेक्टर में कुछ ही कंपनियां खराब करेगी।
जी। यस, फ़र्क है दोनों में।
हाँ, दोनों में। सो अगर आपने सेक्टर ठीक पकड़ लिया तो फिर आपको कंपनी चुनना थोड़ा आसान है।
हम्म, समझा।
खराब सेक्टर की कोई अच्छी कंपनी चुनना ज़्यादा मुश्किल काम है, है ना।
हम्म,
अब आप जब सेक्टर चुन रहे हो तो ये देखो कि इस सेक्टर की ग्रोथ क्या है।
हम्म,
पाँच दस पंद्रह साल सेक्टर ग्रो करेगा। फॉर एग्जाम्पल कंजम्पशन है तो आपको पता है कोलगेट, एच यू एल, ब्रिटानिया, टाइटन, ये चलना ही है भाई, कंजम्पशन थोड़ी खत्म होना है, कम या ज़्यादा हो सकता है।
सब अच्छा करेंगे। जी। करेक्ट।
सो वो आपको ग्रोथ पूरी पता है। तो किस लेवल की ग्रोथ है, दूसरा कंपटीशन किस लेवल का, कहीं से भी कोई भी आके मार तो नहीं रहा, बिजनेस सीजनल तो नहीं है कि कभी चला कभी नहीं चला। तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। और जो भी कंपनी आप चुन रहे हैं इसमें वो कुछ ना कुछ प्रोडक्ट उसके पास ऐसे होने चाहिए जो मार्केट लीडर है।
अच्छा।
ये मेरी स्पेशलाइजेशन है।
हम्म,
फॉर एग्जाम्पल कोई एफ एम सी जी कंपनी है, हेयर ऑयल में सबसे ज़्यादा उसका बिकता, किसी का च्यवनप्राश ज़्यादा बिकता हो, किसी की घड़ियाँ ज़्यादा बिकती हो, है ना, किसी का आटा ज़्यादा बिकता हो।
राइट,
आपके दो चार प्रोडक्ट तो ऐसे हो ना जो मार्केट लीडर हो, जिसकी वजह से आपकी कंपनी जानी जाए, जिसको खरीदने के लिए आदमी आए तो दो चार और लेके जाए, है ना।
हाँ, करेक्ट, हाँ,
सो वो आपको सेक्टर की ग्रोथ और उसके बाद इंडस्ट्री और सेक्टर का हाल देख के अपनी कंपनी को चुनना है।
ठीक है सर। अच्छा, इसमें सरकार का क्या नज़रिया है, क्या पॉलिसी है, वहाँ पर आप कितनी इंपॉर्टेंस देंगे?
देखो, सरकार की पॉलिसी सबको समझनी है, समझना सब चाहता, समझ कोई नहीं पाता।
करेक्ट,
हालांकि अब तो बहुत पॉलिसी में कंसिस्टेंसी आ रही है।
जी,
एक ज़माने में बजट में बड़े झटके लगते थे, अब तो बजट पॉलिसी डॉक्यूमेंट ज़्यादा होने लगा डायरेक्शन के लिहाज से।
होते थे, एग्जैक्टली,
लेकिन फिर भी कुछ कुछ सेक्टर ऐसे हैं जिनकी पॉलिसी बार बार बदलती रहती है।
हम्म
कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं जिनमें duty, import duty, export duty बार बार बदलती है, कम ज़्यादा होती है।
हम्म
ऐसे में थोड़ा आपको ज़्यादा सावधान रहना है। जहाँ भी आपको लगता है कि सरकार का फॉर एग्जांपल तेल कंपनियाँ हैं, इतनी वैल्यू है लेकिन क्यों ट्रेड नहीं करती?
जी,
क्योंकि पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ना, ये सब्सिडी, वो पचास जो झंझट है।
बहुत चीज़ें हैं, हम्म
तो जो जो कंपनियां, जो सेक्टर गवर्नमेंट पॉलिसी पर ज़्यादा डिपेंडेंट है, वहाँ थोड़ा आप सावधान रहें, वहाँ सोच समझ के पैसा लगा। वहाँ पैसा लगाने का तरीका एक ही है, जब आपकी एंट्री और एग्जिट एकदम परफेक्ट हो, एकदम मरे पीटे हुए समय में पैसा लगाना है और जब माहौल बहुत अच्छा हो तब दे देना है। अगर आप ये सोचोगे सब ठीक होने लगे तब पैसा लगाऊँ, वहाँ पैसा बनेगा ही नहीं।
अच्छा,
हाँ, इनको तो एकदम जब टाइम ख़राब हो, जब पॉलिसीज इनके फेवर में ना हो, तभी आपको औने पौने दामों में ये शेयर मिलता है।
हम्म,
तो एंट्री और एग्जिट दोनों परफेक्ट करना बहुत ज़रूरी है इनमें।
गॉट इट सर. अच्छा, आ, कई सारी एमएनसी कंपनीज होती हैं निवेश के लिए, कई सारी हमारी कंपनीज है जिनका इंटरनेशनल कारोबार होता है, इनको आप कैसे जज करते हैं सर?
देखिए, जैसे जितनी रिस्क आपकी उन कंपनियों को लेकर है जहाँ गवर्नमेंट पॉलिसीज रोज़ बदलती है, उतनी ही रिस्क आपकी ग्लोबल इकोनॉमी से जुड़ी हुई है, दुनिया भर के बाजारों से जुड़ी हुई कंपनियों पर भी है।
हाँ, राइट
क्योंकि क्या होता है, फॉर एग्जांपल कोई कंपनी किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में एक्सपोर्ट कर रही है, वहाँ के अचानक से रूल बदल गए, क्या करोगे आप?
राइट, जी, कुछ नहीं कर सकते, अटक गए,
अगर वहाँ की कंपनी, वहाँ की सरकार ने डिसाइड कर लिया कि एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाएंगे जी, या वहाँ की सरकार ने बोल दिया भाई ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट हमारे यहाँ एनवायरनमेंट के लिए ठीक नहीं है,
हम्म हम्म फंस गए,
है ना। कई बार आपको ऐसे दूसरे देशों में जो रेस्ट्रिक्शंस होते हैं उसका फ़ायदा मिलता है, लेकिन कई बार अगर आपको नुकसान भी हो सकता है।
हम्म
तो अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो या एक्सपोर्ट कर रहे हो, ग्लोबल बिजनेसेस में खतरे ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि उस पर आपका कोई कंट्रोल ही नहीं है।
हाँ, सही बात है, कंट्रोल नहीं है, बिल्कुल सर,
खैर यहाँ वाले में भी नहीं है कंट्रोल, तो <laughs> यहाँ भी अगर सरकार पॉलिसी बदलेगी तो आप क्या करो, लेकिन बाहर वालों की रिस्क ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि हर देश अपने हिसाब से सोचता है, है ना, कि भाई चाइना को लगेगा मैं ये डंपिंग कर दूँ, ड्यूटी जीरो कर देंगे, लो आपने बहुत बढ़िया प्लांट बनाया, ये मैं चाइना का सब्स्टिट्यूट, ये वो ऐसा वैसा, अचानक से चाइना ने ड्यूटी कर दी जीरो, लो इतनी डंपिंग कि आपका प्रोडक्ट ही अनवायबल हो जाए।
हम्म संभलोगे कैसे?
सो, भले आप इंडिया में बिजनेस कर रहे हो, भले बाहर कर रहे हो, लेकिन जहाँ ग्लोबल कंपटीशन वाला मामला है, बनता है तब पैसा भी बहुत बढ़िया बनता है, लेकिन जब रिस्क आती है ना तो वो पूरी धुलाई करके जाती है।
हम्म।
तो वहाँ पर आपको बहुत सावधान रखना है।
कर दिया जाती है
दूसरी कंपनियों के मुकाबले में ज़्यादा पढ़ाई लिखाई करनी ज़रूरी है इन कंपनियों के लिए।
इन कंपनीज के लिए। ठीक है सर। अच्छा, ये तो आपने काफ़ी सारी चीज़ें बताई जो बाजार के रूल्स के हिसाब से होती हैं। आपके अनुभव में आपने क्या कुछ सीखा है जो बता सके कि कैसे आ, कुछ गुरु मंत्र आपके जो बताएं कि कैसे अच्छा शेयर चुनना है?
नहीं, पहली चीज़ तो ये आपको शेयर, अच्छा शेयर चुनने के लिए एक काम करना है, आपको शेयर ही नहीं खरीदना।
शेयर नहीं खरीदना है।
हाँ, जब तक आपके मन में कि मुझे शेयर खरीदना है, शेयर खरीदना है, तब तक आप अच्छा शेयर नहीं चुन पाएंगे।
अच्छा, फिर ऐसा?
हाँ, उसका एक सिंपल फॉर्मूला ये है।
हम्म जी,
फॉर एग्जाम्पल, आपके साथ बहुत आपके पास बहुत बड़ा पैसा आ जाए, मेरी इच्छा है, ठीक है, <laughs> ओके, अब हाँ, अब मैं ये कहूँ कि उस पैसे से आपको ये नौकरी छोड़नी, हटाओ, आप अपना बिजनेस शुरू करो।
राइट, आ जाएगा जितनी जल्दी हो सके। हाँ, अच्छा, हम्म,
अब वो कौन सा बिजनेस होगा जो आप करेंगे?
हाँ, जो आप,
क्या आपको कोई एक बैंक बनाना है?
हम्म
क्या आपको कोई एक आईटी कंपनी खरीदनी है? क्या कोई एक मेटल कंपनी खोलेंगे?
हम्म
हाँ? या कोई आजकल के नए ज़माने की किसी ई कॉमर्स कंपनी में आप, सो आप ये सोचो कि मेरे पास भी अगर किसी बैंक चलाने जितना पैसा आ जाए या मेरे पास किसी आईटी कंपनी जितना पैसा आ जाए तो मैं कौन सी कंपनी खरीदूंगा या कौन सी कौन सी कंपनी बनाऊंगा।
हम्म, कौन सी कंपनी? हम्म
सो जिस दिन आपने ये सोचने लगा कि मैं मेरे को ये बिजनेस करना है, तो फिर आपकी थॉट प्रोसेस, और बिजनेस आपको एक दिन, एक महीने, एक साल, दो साल के लिए नहीं करते हैं, बिजनेस लाइफ लॉन्ग के लिए बनाते हैं।
हम्म, उस दिन जी, Correct sir, करेक्ट,
करेक्ट। तो पहली चीज़ आप सोचेंगे ही अलग तरीके से एंटरप्रेन्योर की तरह।
हम्म
दूसरा, लॉन्ग टर्म सोचना शुरू करेंगे।
हम्म,
तीसरा, आप उस जब इन्वेस्ट करेंगे तो आप ये सोचेंगे मैं इस कंपनी में पार्टनर हूँ और मुझे इस कंपनी पे भरोसा है।
राइट, समझा,
और आप अपने बिजनेस बनाते हैं, मैक्सिमम केस में बिजनेस ये लोग सोचते हैं कि मेरी नेक्स्ट जनरेशन पे भी जाएगा।
यस, करेक्ट सर,
इसका मतलब ये कि जब वो शेयर आप खरीद रहे हैं, आप अपनी नेक्स्ट जनरेशन के लिए खरीद रहे हैं, तब आपकी वेल्थ बनेगी।
हम्म, ये बड़ी बात है,
तो और दूसरा ये कि फिर आपको उसकी समझ भी बहुत होगी। सो पहली चीज़ ये समझ लीजिए कि आप शेयर नहीं खरीदना है, आपको बिजनेस में पार्टनर बनना है अगली जनरेशन के लिए करना है।
गॉट इट, हम्म, उस हिसाब से फिर।
उस हिसाब से करेंगे ना, वहाँ से आपको उस फिर अपने आप आप उस पर्टिकुलर सेक्टर में बेस्ट कंपनी ढूंढना शुरू करेंगे, आप लॉन्ग टर्म सोचेंगे और फिर जो वेल्थ बनेगी वो कमाल की बनेगी। सो शेयर खरीदने के लिए सबसे बड़े पहले जरूरी है कि शेयर नहीं खरीदने के बारे में सोचें और बिजनेस करने के बारे में सोचें।
हम्म,
कई बार ये होता है कि लोगों के पास पैसा नहीं होता, बिजनेस नहीं कर पाते, कई बार एक्सपर्टाइज नहीं होती, कई बार समय नहीं होता, सिचुएशन नहीं होती।
बिल्कुल, हम्म,
तो अभी आपको करना नहीं है, आपको जो बढ़िया बिजनेस दिख रहा है, जो आप लाइफ में करना चाहते थे, उसका पार्टनर बन सकते, पार्टनर बनने की कोशिश करें।
उसका पार्टनर बन सकते हैं। गॉट it, समझ गया सर। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद अनिल जी, एक बार फिर से कुछ बेहतरीन गुरु मंत्र सिखाने के लिए। रोज़ तो आप सिखाते ही हैं बाजार के, बट आज थोड़ा स्पेशल टाइम लिया और शिक्षक दिवस की भी आपको ढेरों शुभकामनाएं।
Thank you, thank you ji.
आशा है सर कि आने वाले समय में भी आप रोज़ हमें कुछ ऐसी बढ़िया चीज़ें सिखाएं। आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद इस स्पेशल मौके पर हमारे साथ जुड़ने के लिए और कुछ निवेश के गुरु मंत्र सीखने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।